Welcome to new lesson. अब अगले कुछ जो हमारे लेसन्स होंगे वो होंगे अबाउट गूगल शॉपिंग कैंपेन्स। अगर आपका ई कॉमर्स बिजनेस है या आपके क्लाइंट का ई कॉमर्स बिजनेस है तो आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट एड्स हैं गूगल shopping ads. इन एड्स को PLA ads भी बोला जाता है, P A, PLA ads, that is product listing ads, product listing ads, right. So सबसे पहले हम देखते हैं कि गूगल shopping ads दिखती कैसे हैं। सपोज करो मैं गूगल पे गया और मैंने ब-, अ, सर्च किया न्यू शर्ट्स, ठीक है, न्यू शर्ट्स मैंने सर्च किया। अब आप देखिए, अब ये जो आपको दिख रही है ऊपर, ये आपको प्रोडक्ट दिख रहे हैं सीधे, राइट। एक और एग्जांपल देखो, टी शर्ट्स अंडर 500। अब देखो आपको यहाँ पे टी शर्ट दिख रही है सीधे। अब ये देखो, ये बहुत ही अच्छा एग्जांपल मिला हमें। ये जो आप देख रहे हो ये नॉर्मल सर्च एड है जो हमने पहले बनाना सीखा था, है ना, नॉर्मल सर्च एड, कीवर्ड वगैरह का यूज करके जो हम बनाते हैं। एंड दिस इज, यहाँ पे आपको प्रोडक्ट दिख रहा है, ये प्रोडक्ट दिख रहा है। जैसे ही मैं इसे क्लिक करूंगा, मैं ये प्रोडक्ट खुल जाएगा सीधे, राइट। तो इसको हम कहते हैं shopping ads या फिर product listing ads. इन एड्स के अंदर आप देख रहे हो सीधे प्रोडक्ट दिखता है, है ना। तो इससे अगर आप shopping ads रन कर रहे हो तो जो कन्वर्जन है, वो जो रिजल्ट है वो इससे बेटर आता है compare to these normal search ads, है ना। तो अगर आप शॉपिंग है, आपका ई कॉमर्स है, then these ads, shopping ads are perfect for you, perfect. अब यहां यह समझने की भी जरूरत है कि shopping ads काम कैसे करती है, ठीक है जी। shopping ads काम कैसे करती है, पहले आपको यह समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इससे पहले कि आप ये समझो कि shopping ads कैसे काम करती हैं, आप मुझे ये बताओ कि जो नॉर्मल सर्च एड्स आपने पढ़ी थी, जो आपने सीखी हैं, वो कैसे काम करते हैं। तो आप क्या करते हो उसमें बताओ, आप कीवर्ड रिसर्च करते हो, है ना, देन आप, अ, कैंपेन बनाते हो, आप एड ग्रुप बनाते हो, और एड ग्रुप में आप क्या लिखते हो, आप लिखते हो कीवर्ड्स। क्या लिखते हो आप, आप लिखते हो कीवर्ड्स, और उस कीवर्ड्स के बेस पे रिजल्ट देखते हैं, ठीक है। अब जो आपका शॉपिंग कैंपेन है, इसके केस में कीवर्ड्स होते ही नहीं है, आपको कीवर्ड्स लिखने ही नहीं होते, राइट? कोई कीवर्ड्स की जरूरत नहीं होती। जैसे आपने देखा था ना ऐप कैंपेन्स, उसमें किसी कीवर्ड की जरूरत नहीं थी। सिमिलरली शॉपिंग कैंपेन्स में भी कीवर्ड की जरूरत नहीं होती। तो फिर गूगल ऐड कैसे दिखाता है? तो गूगल को आप करते क्या हो, आप एक प्रोडक्ट फीड बनाते हो और ये प्रोडक्ट फीड आप गूगल को देते हो और गूगल इस प्रोडक्ट फीड के बेस पे आपको रिजल्ट दिखाता है, राइट। अब एक और चीज है यहां पे बहुत ध्यान देने वाली, यहां पे अगेन कोई मैच टाइप नहीं होता। सारी एड्स किस पे चल रही हैं? ब्रॉड मैच, ठीक है जी, सारी एड्स ब्रॉड मैच पे चल रही हैं, कोई मैच टाइप यहां पे नहीं है, राइट। यहां कोई मैच टाइप नहीं है, तो आपके लिए क्या मैंडेटरी हो जाता है कि आप बड़े सारे क्या यूज करो, आप बड़े सारे यूज करो नेगेटिव कीवर्ड्स, ताकि आपके पास इधर उधर का ट्रैफिक ना आए, आपके पास खराब ट्रैफिक ना आए, ठीक है जी। तो आपने समझा कि शॉपिंग कैंपेन्स कौन सी होती हैं जिसमें डायरेक्ट प्रोडक्ट देखते हैं, those are shopping campaigns. Shopping ads काम कैसे करती हैं, तो नॉर्मल सर्च एड से थोड़ा सा अलग काम करती हैं। नॉर्मल सर्च एड्स कीवर्ड्स के बेस पे ट्रिगर होते हैं, shopping ads में कोई कीवर्ड नहीं होते। आप एक प्रोडक्ट फीड बनाते हो, वो प्रोडक्ट फीड आप गूगल को देते हो और उस प्रोडक्ट फीड में जो भी आपने इंफॉर्मेशन लिखी है उसके बेस पे गूगल आपके रिजल्ट सर्च ट्रिगर करता है, आपकी एड्स ट्रिगर करता है। अगेन यहाँ पे कोई मैच टाइप नहीं होती, सारी चीजें ब्रॉड मैच होती हैं, इसीलिए आपके लिए जरूरी है कि आप ज्यादा से ज्यादा नेगेटिव कीवर्ड्स यूज करो, ठीक है। तो ये था एक शॉपिंग कैंपेन्स का ओवरव्यू। नेक्स्ट क्लास में हम इसको कंटिन्यू करेंगे और, और समझेंगे अबाउट shopping ads, क्या-क्या चीजों की जरूरत होती है, कैसे सेटअप होता है, ठीक है जी, सारी चीजें हम समझेंगे। Thank you so much for watching this lesson.